नमस्कार दोस्तों स्वागत था आप सभी का आपके अपने यूटूब चनल अब्यक्टिव सेंटर पर इस वीडियो में दोस्तों हम लोग टर्नर ट्रेट का दोस्तों प्रिवेस एर का यह जो पेपर है दोस्तों 18 अगस्त 2022 को हुगा था तो अगर आप लोग दोस्तों पेप पर देने जा रहा है और आप पर ट्रेट टर्नर है सेकेंडियर है तो आप लोगों के लिए वीडियो काफी हलफूल होगा क्योंकि दोस्तों काफी सारे इस्टुएंट मेरे पास कमेंट कर रहे हैं कि सर जो आप प्रिवेस एर का पेपर करा रहा हैं उससे काफी ज्यादा को मैं कोई भी मतलब ज्यादा भी इसस नहीं डाला था तो टर्ना ट्रेट का मुझे आज पीडियोफ मिला है तो आज मैं आप लोगों को बता रहा हूं और आप लोग इससे अच्छे से पढ़िएगा और इससे आपके एक्जाम में कोश्चन फंसेंगे काफी ज्यादा आप इससे अच्छे से पढ़िएगा सबसे पहले यहां पर देखे कोशन पूछा गया है वाट इस दा नेमा अब दा गेज यह जो गेज दोस्तों आपको दिखाया गया इसका नाम आपको बताना है तो देखें दोस्तों यह आपका कालाता है इस्कूरूप पीच गेज ठीक तो कठोर टूल के आंतरिक तनाव को कम करने के लिए किस ताप उप्चार प्रक्रिया को उपयोग किया जाता है तो देखें दोस्तों कठोर टूल के आंतरिक तनाव को कम करने के लिए हम लोग टेंपरिंग हीट ट्रीटमेंट प्रासेस का परियोग करते हैं ठीक तो टेंपरिं तीसरा कोशन यहाँ पर करें, what is the full form of TPM, TPM का पूर्ण रूप क्या है, तो देखें, TPM को जो full form होता है, वो और रहता है, आपका total productive maintenance, आपसा नमबर यहाँ पर C करेक्ट हो जाएगा, total productive maintenance, चो अथा कोशन यहाँ पर, what is the form of CNC, यानि कि यहाँ पर CNC का full form होता है, तो देखें, CNC का जो full form होता हुआ, रहता है, आपका computational numerical control, आपसा नमबर यहाँ पर C करेक्ट हो जाएगा, computational numerical control, पांचमा कोशन यहाँ पर कहा गया है, what is the reference value of a grade number N1, तो देखें, यहाँ पर grade number N1 का जो खुर्दरापन कमान होता है, वो रहता है, आपका 0.025 micron, छठा कोशन है, what is the type of the jig, यह जो jig दोस्तों आपको दिखाया गया है, इस jig का नाम आपको बताना है, तो देखें, यह जो jig है दोस्तों, यह आपका कहलाता है, plate jig, आपसा नमबर यहाँ पर B correct हो जाएगा, plate jig, सातों question है, what is the property has the ability to retain hardness under saver working condition, गंभीर काम की परिस्थितियों में कठोरता बनाये रखने की चामता की property क्या होती है, क्या होता है, दोस्तों, आपका hardness यानि की कठोरता, आठों question है, what does M20 stands for, M20 का मतलब क्या होता है, तो देखें, M20 का मतलब होता है, metric thread 20 mm diameter, ठीक, तो metric thread में 20 mm diameter होता है, यानि की ब्यास होता है, यहाँ पन्नावा question है, what is the roughness grade number for symbol, इस symbol के लिए दोस्तों, जो roughness grade number होता है, क्या है, जिसके लिए दोस्तों है आपका N7 to N9, दस्वों question है, which heat process is increased the toughness and decreased the brutalness, कौन से उसमों प्रकिरिया का ठोरता को बढ़ाती है, और भंगूरता को कम करती है, यह रहते हैं दोस्तों, आपका tempering, आपसा नमबर यहाँ पर डिक रेक्ट हो जाएगा, tempering, ग्यारे नमबर question है, what is characteristic indicated by symbol, यह दोस्तों प्रतिक दोवारे इंगित विशेश तक क्या है, यह जो है दोस्तों आपका position का है, आपसा नमबर यहाँ पर डिक रेक्ट हो जाएगा, position, बारे नमबर question है, what is the gear ratio if the last constant value is 1, यह दिले इस्थिरांक के कामान एक है, तो gear का अनुप बात हो जाएगा, एक ही, तेरे नमबर question है, how many maximum, sorry, how many minimum axis are provided in machining center, machining center में कितने निवंतमाच परदान किया जाते हैं, तो देखिए, जो machining center रहते हैं, उसमें जो निवंतमाच परदान किया जाते हैं, वह रहते हैं, आपके, तीन axis, तो three axis हो जाएगा, 14 नमबर question है, which type of thread is used in leth head screw, leth head screw में किस प्रकार के thread का उपयोक किया जाता है, तो, देखिए, leth head screw में जिस प्रकार के thread का उपयोक किया जाता है, वह रहता है, वह रहता है आपका, Redmi thread, आपसटन नमबर यहां पर भी correct हो जाएगा, Acme Thread. Acme Thread का अहां पर answer correct हो जाएगा. पंदर नमबर question है. What type of thread is used in screw jack machine? Screw jack machine में किस प्रकार के thread को उप्योग किया जाता है? देखिए screw jack machine में दोस्तु हम लोग जो thread यूज करते हैं वहां रहता हमारा square thread chocoord thread आपस नमबर यहां पर भी भी क्रेक्ट हो जाएगा ठीक सॉले नमबर कोशन है विच माटेरिल इज तू मेंकर्स बटन को बनाने के लिए कौन से समगरी को प्योग जाता है देखिए दोस्तों टूल मेंकर्स बटन को बनाने के लिए जो समगरी यूज किए जाता है वह रहता है आपका हाड़न कोड़ी यह प्लेट ज्याइदा परिशुद्ध होती है तो यह रहता है दोस्तों आपका ग्रेड वन का अठारा नमबर का कोश्चन कह रहे हैं यहाँ पर वाट डो यू मीन बाई VMC वी एमसी का फुल फर्म आपको बताना है तो जएक हमसी का फुल फर्म होता है वर्टिकल मसीनिंग सेंटर आपसा नमबर यहाँ पर डिक रेक्ट हो जाएगा वर्टिकल मसीनिंग सेंटर उन्निस नमबर कोश्चन कि वीच मोड एग्जुकूट द स्थिति में बनाए रखने के लिए कांसी थ्रेड अधिक उप्यूगत होता है यह रहता है फोर भी यह थ्रेड 21 नमबर कोशन है कि which later the origin indicates in coordinate geometry यानि कि coordinate geometry में origin का संकेत किस अच्छर से मिलता है कि यह मिलता है by later capital हो तो ओ अच्छर से मिलता है 22 नमबर कोशन है what is the lead of M10 into 1.5 double start thread M10 into 1.5 double start thread का lead क्या होता है यह रहता है आपका 3 mm का 22 नमबर कोशन है which axis is parallel to Z axis कौन साच जड़ अच्छ के समना अंतर है तो देखे इस spindle axis जो होता है यह आपका जड़ अच्छ के समना अंतर होता है 24 नमबर कोशन है which type of jig is used to hold thin and soft part पतले और मुलायम भागों को पकड़ने के लिए किस प्रकार के jig का उप्योग के जाता है तो देखे पतले और मुलायम भागों को पकड़ने के लिए जो हम लोग jig यूज करते हैं वह रहता हमारा sandwich jig 25 नमबर कोशन विच वन इज चीफ कंस्टिक्वेंट आफ फेरस टूल मटेरियल इनमें से लोग टूल सामगरी का मुख के घटा कांसा है तो वह है दोस्तों आपका आयरन यानि की लोहा है 26 नमबर का कोशन यहां पर देखे का रहा है कि विच टाइप विच पार्ट इज मार्क एज कैप्टल एक्स इन कापी अटेच्मेंट यहां पर एक्स की रूप में दोस्तों यह जो दिखाएगा कापी अटेच्मेंट यह आपका क्या है जिससे हम लोग बोलते हैं दोस्तों स्टाइलस यहां पर देखे यह फीघर दिया गया चांटी सेवन नमबर का कोशन हुएर दा टरएट हेड़ टरएट लेट इस जनडरी मांटेड आम तर पर ट्रेट खराज में ट्रेट एड़ कहां लगाया जाता है इससे चेडल में लगाया जाता है तो सेडल यहां पर क्या क्या है तो देखे टूल मेकर बटन के लिए जो मानक व्यास होता है वह आठ यम्यम दस यम्यम और बारे यम्यम होता है ठीक 29 नमबर कोशन है विच पार्ट आफ लेट इस यूड़ टू कैच थ्रेड क्विकली थ्रेड के किस वाग का उप्योग थ्रेड को क्रेंट के लिए किया जाता है तर आपका दोस्तों चेसिंग डायल हो sorry कर שמצ करें या आपका यह जो इंस्टुमेंट है आपका टेलिस्कोफिक गेज हो जाएगा 31 नमबर कोशन वाट इस दीवास दीवाइस दिखाया गया है तो यह जो डिवाइस से दोस्तों यह आपका क्यालाता है टर्निंग फिक्सचर आप सो नमबर डी करेक्ट हो जाएगा 32 नमबर कोशन है How much percentage of cutting speed could be increased by using super high speed steel tool Super high speed steel tool का उप्योग करते समय Cutting speed कितने प्रतिसत बढ़ाई जा सकती है तिया दोस्तों जो super high speed steel tool का उप्योग करते समय Cutting speed को हम लोग 15-20% तक बढ़ा सकते है 33 नमबर कोशन करा है What is the maximum size of bore that can be checked with telescopic gauge Telescopic gauge इसे bore का धिक्तम आकार मापा जा सकता है यह रहता है दोस्तों 152.4 mm 34 नमबर कोशन यहाँ पर करा What is the name of the device यह जो डिवाइस आपको दिखाया गया है इस डिवाइस का नाम आपको बताना है तो देखें दोस्तों यह जो डिवाइस है आपका मीलिंग फिक्स्चर का है तो मीलिंग फिक्स्चर आपसा नमबर सी करेक्ट हो जाएगा 35 नमबर कोशन करा कि Which quality element confirm है specified requirement कौन सा गुड़वत्ता तत्वी निर्दिष्ट आवसकता की अनुरूप है तो यह है दोस्तों आपका quality of conformance है तो अनुरूपता की गुड़वत्ता हो जाएगा आपसा नमबर एक करेक्ट 36 नमबर कोशन वाट इच कैप्टल जानी टेल इस्टाक आपसेट मेथाड है तेल इस्टाक आपसेट विधी में L क्या है तो यह है दोस्तों आपका जी 75 नमबर कोशन है वाट इस यूज़ टू प्रिवेंट कंसेंट्रेशन आप अब्रियेश्व अन लैपिंग सर्फेस किसी उप्योग लैपिंग सताय पर अब घर्सक की सौंद्रता को रोकने के लिए क्या किया जाता है तो वह रहता है आपको वहिकल अब देखिए यहां पर है वर्कसाइब कल्कुलेशन अंड साइंस का दोस्तों यहां पर च्छै कोशन आपको देखने को मिलेगा पहला कोशन है वाट इस दा यूनिट आफ इस्ट्रेंट की काई कोई भी नहीं होती है यानि कि विक्रितिक की काई नहीं रहती है अब देखिए यहां पर है दूसरा कोशन वाट इस दा मैक्सिमूम परसेंटेज आफ इस्ट्रेच आफ इस ओरजिनल लेंथ इज एलाव एवल फार इलाश्टिक मटेरियल लोचदार समगरी के लिए इसकी मूल लंबाई का अधिक्तम परिस्त क्या सुविकारी है तिया है दोस्तों आपका 300 प्रतिसात आपसा नंबर यहां पर सी करेक्ट हो जाएगा अब देखिए यहां पर तीसरा कोशन है वीच टाइप आफ इस्ट्रेस यह इस्ट्रेस किस प्रकार के तो देखिए एक लेफ्ट साइड की राइट साइड बीच का बाग क्या हो जाएगा कट ज पांचवा कोशन यहां पर करें वाट इस्ट्रेक्चर फार्ण इफ ए इस्टील इज हीटेड फार एबाउट सीएवन टू थी डिग्री सेल्सियस उस संद्रशकना का नाम क्या है यह इस्टील को साथ सो तेश डिग्री सेल्सियस पर गरम किया जाता है तो देखिए वह रह आपसा नमबर यहां पर डी करेक्ट हो जाएगा अब देखिए इंजिन्विंग ट्राइंग के दोस्ते आपर च्छा कोशन देखने हो कि मिलेगा पहला कोशन है नाट और बॉल्ट कैसे हैं तो देखिए नाट और बॉल्ट दोस्तों आपके टंप्रेरी फास्टनिंग यहा दूसरा कोशन है कि रीबेट्स आट जनेली इस्पेशिफाइड बाई रीवीट काॉंतर पर हम लोग कैसे इस्पेशिफाइड यह निरिजिश्ट करते हैं तो रीवेट को दोस्तों लग नॉमिनाल डायमीटर से निरिजिश्ट करते हैं तिसरा कोशन इंक्लूदेड एंग आधार पर कितने प्रकार की होती है तो होता है आपका दो प्रकार का पांचना को में हैसे दोस्तों कि अंप प्रिप्लाइबिल्टी इसकिल का कोश्चन आ गया पहला कोश्चन कराएं विच वन इस एक अस्पस्ट होना यह पूर कम्मिनिकेशन कहलाता है दूसरा कोशन है कि एक रिजूम कैसा होना चाहिए तो रिजूम तीसरा कोशन है कि when something good happens to us we feel जब हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हमें कैसा मैसूस होता है जब हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हमें पाश्टिव इमोस्टन से लाइक हैपिनेस खुशी जैसी सकरात्मक भागना मैसूस होती है ठीक केंप्यूटर के डेता को एक permit से दूसरे permit में बदलने को हम लोग क्या कहते हैं तो यहाँ पर पांचवा कोशन यहां पर करा वाट इसेंसियल ली रिक्वार्ड टू रिसीव कम्निकेशन बाइ इमेल इन अडिशन तो एक कंपूटर एंड इंटरनेट कनेक्शन के लावा इमेल द्वारा संचार प्राप कनने के लिए रूप से या आवस्याख है इसके लिए दोस्तों इम चाहें, आपसों नंबर आहां पर भी करेक्ट हो जाएगा। सहधा कोशन है दोस्तों नान-verbal कम्टिकेशन के साथमा कोशन है को arranged कंपूटर को वायरलीस कनेक्ट करने के सबसे सामने तरीका क्या है दिखें ए कंपूटर को वायरलीस कनेक्ट करनेक्ट यगी कम लीए है आठा कॉशन है वेन वी स्पीक तो पीपूल इन आवर वर्क फिलेश्ट वीड टू जब हम अपने कार्यस्थल में लोगों से बात करते हैं तो हमें क्या होता है यानि कि आकर प्रिवरतन करें प्राइब नंबर कॉशन एप जाला लएंड Christmas सुने और बात करें ग्यारे नंबर कोशन है विच वैरलेस टेकनुलाजी स्टेंडर्ड यूज़ फार एक्षेंजिंग डाटा बिट्विट्विट एंड मॉबाइल डिवाइस उहर साथ डिस्टेंज कम दूरी पर इस्थिर और मॉबाइल डिस्वाइस के बीच डेटा का अधान परतान करने के लिए किस wireless technology standard का उपयोग किया जाता है इसके लिए Bluetooth का परियोग किया जाता है आप सो नंबर यहां पर भी correct हो जाएगा बारेंबर कोशन है role models that people to follow them तो देखिए role model inspire people follow them हो जाएगा तेरे नंबर कोशन है which one is इन इंटर्व्यू कौन से इंटर्व्यू नहीं है तो देखिए इंटर्व्यू जो नहीं है वह है दोस्तों टर्निंग अप लेट देर से आना यह आपका इंटर्व्यू नहीं है चौधे नंबर कोशन है magnificent sharp lengthy bright और example आप तो यह किसके हैं तो यह describing word के हैं ठेक यानि कि व्याक्षा करने वाले सब्द हैंगी पंदर्व्यू नंबर कोशन देयर डडडडड एक काफी सब्द द द पार्क है तो यहाँ पर देयर इस एक काफी सब्द द पार्क हो जाएगा completion of your ITI training what is the first step to get a job अपनी ITI training पूर्ण करने के बाद जाब प्राप्त करने का पहला कदम क्या है तो यह दोस्तों अप्लाइंग फार जाब यानि कि लिए आवेदन करें सत्रे नंबर कोशन है दा एनॉंस्मेंट डडडड इस्टरडड़ वाज अननेसेसरी कंप्लेट अप्रोप्रियेट वर्ड यहाँ फ्रोज़ेगा अठार इस नंबर कोशन है दा प्रेंस्पल इसूज एस सर्कुलर एबाउड दा ड्रेस कोड टू वी फालोड वाइद दा आल इस्टुडेंट इस इस टाइप अफ कम्प्राचार ने सभी छात्रों द्वारा ड्रेस कोड का पालन करने के बारे में एक सर्कुलर जारी किया यह किस संचार है तो यह आपका फारमल यानि कि आपचारिक संचार है निस नंबर कोशन है कम्प्लीट दा संटेंस भी तो सुटेबल डिस्क्राइबिंग वर्ड दा एरिया इच डड़ आज दा हाउसेज इन इट कास्ट ए लाट आफ मनी यहां पर एक्सपेंसिव आपसा नंबर यह करेक्ट हो जाएगा इस नंबर कोश्चन है वेन वरकर कंट्रिब्यूट्स टू ब्रिंग दा बेस्ट आउट्पूट बाई यूजिंग दा अवलेबल रिसोर्स दा वरकर जैब एक करमेचारी उपलब्द संसाधनों का उप्यों करके सरवत्म आप्पूट लाने में य केंपूटर प्रोफेशनल के लिए जरूरी होता है तो कंपूटर देखें कंपूटर के लिए जरूरी होता है बाइस नंबर कोश्चन है विच इजनाट अएक्ट आफ इंटर्पर्नियोर्शिप कॉंस उद्धिमिटा का कारे नहीं है तो क्रिएट अनिम्पूलाइमेंट करना जद्धिमिटा का कारे नहीं होता है तेश नंबर कोश्चन ऐसे कनवर जेसें नसे सार पाइभ अधिकारिक बात चित्क किसका हिए और फार्मल कॉम्प्निकेशन इसे या निक ऑफचारिक समवाथ का हिसस्वाद है चोईबिस नंबर कोश्चन है ऐस ट्राड़ट इ Сп सामान रूप से नाकरात्मक कैसे दिया जाता है या कि रचनात्मक रूप से दिया जाता है तो 25 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर टर्ना ट्रेड का सेकेंड यर का प्रिविएस यर के पेपर समाथ होता है अगर आप लोग इसका पीडिएप चाहिए तो आप लोग टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लीजिए या फिर दोस्तों अब्जेक्टिव सेंटर वेबसाइट से भी आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बाक्स में दिया गया है जाके अपना जोईन कर लें मिलेंगे दो सकते हृँutar के जाइए लोग टोस्तों खत्aching कर दो मेंटी को लिंक आपको मिलें आपके लें आपको मिलें परका मैंन के बाно्पके इस आपकी आपकippleर के सब्कों कर दून बाक cleaning आपous आपको is anassy帶पकों दून फून